सो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर हमारे नए वीडियो में। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं, हमारे पास Realme c33 का फ़ोन है। यदि दोस्तों आप अपने Realme c33 में एक साथ में दो ऐप अपने डिस्प्ले पे यूज करना चाहते हैं तो किस प्रकार से आप एक साथ में दो ऐप को यूज कर पाएंगे, यानी कि दोस्तों split screen किस तरीके से हम यूज करते हैं अपने Realme c33 में। तो सिंपली दोस्तों आपको करना क्या है, पहले कोई भी आप अपना जो भी आपको यूज करना है उस आप ऐप को ओपन कर लेंगे। जैसे कि दोस्तों हमें यूट्यूब ओपन करना है तो हम अपना यूट्यूब ओपन कर लेते हैं इस प्रकार से। जैसे हमारा यूट्यूब ओपन हो जाएगा, अब आपको सीधा होम स्क्रीन पे आ जाना है, इस प्रकार से उसे कट कर देना है। जैसे आप उसे कट कर देंगे तो आपको रिसेंटली बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप रिसेंटली बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों आपका यूट्यूब का लोगो शो कर रहा है। आपके यूट्यूब लोगो पे आपको क्लिक कर देना है इस प्रकार से। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा split screen, तो आपको split screen पे क्लिक कर देना है इस प्रकार से। जैसे आप split screen पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, यदि आप इनमें से कोई भी आपको यूज करना है, जैसे कि दोस्तों देख पा रहे हैं हमारे पास सेटिंग, गैलरी इस तरीके से ओपन है। यदि आप इसमें से कोई चीज़ यूज करना चाहते हैं तो इस प्रकार से ओपन कर लेंगे। यदि आप इसमें से अपना कोई अदर ऐप यूज करना है तो आपको यहाँ से क्लियर कर देना है इस प्रकार से। जैसे आप क्लियर कर देंगे तो यहाँ पे आपका डिस्प्ले होम स्क्रीन पे आप आ चुके हैं। अब आप यहाँ पे कोई भी चीज़ ओपन करना चाहते हैं तो आप उस प्रकार से ओपन कर लेंगे। जैसे कि दोस्तों हमें अपना फाइल मैनेजर ओपन करना है तो हम फाइल मैनेजर को ओपन कर लेते हैं इस प्रकार से। अब यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हमारा ऊपर जो है वो यूट्यूब चल रहा है और नीचे हमारी फाइल मैनेजर ओपन है। तो इस प्रकार से जैसे कि दोस्तों देखेंगे यहाँ पे हम अपना नीचे अपनी फाइल ओपन कर लिए हैं और हमारा ऊपर यूट्यूब ओपन है। तो इस प्रकार से आप अपने Realme c33 में एक साथ में दो ऐप यूज कर पाएंगे।